हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। Recipes Of Komal में आप लोगों का मैं स्वागत करती हूं। तो आज मैं बहुत ही अलग तरीके की सब्जी बनाने जा रही हूं, जिसे हम veg fish curry भी कहते हैं। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएं और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कमेंट शेयर करना तो बनता है और मेरे चैनल को एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो ये हमने दो बॉईल केला लिया है, तो इसको मैंने पहले से ही बॉईल किया था और एक मैंने बड़े साइज़ का आलू ले लिया है। तो इन सभी को पहले हमें अच्छे से छील लेना है। तो चलिए इसे एक बार छील लेते हैं। तो यकीन मानिए गाइस, इस रेसिपी को अगर जो आप लोगों ने ट्राई कर लिया, मछली खाना भूल ही जाएंगे। तो चलिए इसको मैंने अच्छे से छील लिया। तो इसी तरीके से हमें छील लेना है। तो ये देखिए हमने सभी को बिल्कुल अच्छे से छील कर रख लिया है। तो आलू को भी मैंने छील लिया था, तो इसे रखते हैं साइड में और मैं आपको अब दिखाती हूँ नेक्स्ट प्रोसेस। तो ये हमने लिया है सोयाबीन। तो सोयाबीन में हमें डालना है गर्म पानी। आप नॉर्मल पानी भी ले सकते हैं, पर गर्म पानी से बिल्कुल अच्छे से सोयाबीन फूल जाती है, तो इसलिए मैंने लिया है गर्म पानी। और इन सभी सोयाबीन को अच्छे से पानी के अंदर डुबो देंगे, जिससे ये बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए इसे भी रखते हैं अब साइड में। और जो हमने केले और आलू को छील कर रखा था उसे अब हम एक बॉल में डाल देते हैं। तो इन सभी को हमें मैश करना है। आप चाहे तो मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या चम्मच की मदद से भी आप इसे मैश कर सकते हैं। तो चलिए चम्मच की मदद से इसे थोड़ा मैश कर लेते हैं। तो मैंने आपको चम्मच की मदद से मैश करना दिखा दिया है और सभी चीज़ों को मैं और हाथों की मदद से भी मैश कर लूँगी। और ये देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से इन सभी चीज़ों को मैश कर लिया है। और अब देख लेते हैं सोयाबीन। तो ये देखिए हमारा सोयाबीन भी बिल्कुल अच्छे से फूल चुकी है। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये सॉफ्ट हो गई है ना। तो इसका अब हमें पानी बिल्कुल अच्छे से निचोड़ लेना है और पानी को अलग कर देना है और सोयाबीन को भी अलग। तो मैंने सभी सोयाबीन को इसी तरीके से एक प्लेट में निकाल कर रख लिया था। और ये देखिए, और इसे हमें अभी ग्राइंड करना है। तो इसे बिल्कुल ज़्यादा ग्राइंड ना करें, बस मिक्सर चलाएं और बंद कर दें। दो बार इस तरीके से करने से ये बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार कि इसे हमें कितना ग्राइंड करना है। तो कुछ इस तरीके का हमें इसे रखना है। तो चलिए इसे भी अब हम ऐड कर देते हैं आलू और केले में। तो इसे भी अब हम डाल देंगे, जिससे हमारा मछली का टेस्ट बिल्कुल ओरिजिनल तरीके का आए। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से हमें मिला लेना है। तो मैंने हाथों की मदद से इसे अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और डेढ़ छोटा चम्मच के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे इसका कलर और भी ज़्यादा निखर के आए। तो चलिए अब इन सभी चीज़ों को भी अच्छे से मिला लेंगे।
और हाँ, इसमें मैंने एक छोटा चम्मच के करीब ही डाला है कुकिंग ऑयल, जिससे ये बिल्कुल अच्छे से मिल पाए। तो ये देखिए मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। तो ये अभी कंप्लीट नहीं हुई है गाइस, तो इसमें और कुछ चीज़ें हमें डालना है। तो मैं डाल रही हूँ इसमें दो बड़ा चम्मच के करीब मैदा और एक बड़ा चम्मच के करीब बेसन और दो बड़ा चम्मच के करीब डाल रहे हैं हम इसमें कॉर्नफ्लोर। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मैं आपको मिक्स करके दिखा दे रही हूँ। इस रेसिपी को एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल पर अगर जो आप लोग नए हैं तो मुझे एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो मैंने बेसन एक बड़ा चम्मच के करीब डाला था, तो इसलिए मैंने एक बड़ा चम्मच के करीब और डाल दिया है। तो तीनों चीज़ों को मैंने दो दो बड़ा चम्मच के करीब ही लिया है। और हाथ में अब लगाएंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और इसका अब हमें शेप बनाना है बिल्कुल मछली जैसे ही। तो आपने जिस तरीके का मछली का शेप मार्केट में घर में देखा है, बस मैं उसी तरीके से बना रही हूँ। तो ये देखिए ये बहुत इजी तरीके से बनकर तैयार हो जाती है। तो एक बार इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करें। तो ये देखिए, और बीच में मैं उंगलियों की मदद से इस तरीके से होल कर दे रही हूँ, जैसा हम देखते हैं मछली के पीसेस को, तो बस उसी तरीके से ये मैं आज बना रही हूँ वेज मछली करी। तो एक बार इस रेसिपी को आप लोग प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें और मुझे आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं कि इसकी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है। तो मैं आपको दूसरा भी बनाकर दिखा देती हूँ। तो ये देखिए बस इसे हमने गोल किया और थोड़ा सा इसे लंबा इस तरीके से शेप दे दिया है। बस उंगलियों की मदद से इसे टैप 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 कर लिया है। और ये देखिए साइड से मैंने इसे थोड़ा सा लंबा किया था और बीच में इस तरीके से होल कर दिया है। तो ये हमारी बनकर मछली तैयार हो गई है। तो चलिए अब इसे हम रखते हैं साइड में और बाकी के भी मछली इस तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने बाकी को भी अच्छे से तैयार करके रख लिया था। तो अब हम मसाले की तैयारी कर ले लेते हैं। तो चलिए अब इसमें हम पहले डालेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज। तो इसको मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया था। और इसमें अब हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर। तो मछली है तो टमाटर तो इस्तेमाल होगा ही, तो ज़रूर ऐड करें। और इसमें अब हम डालेंगे दो इंच के करीब अदरक का टुकड़ा और दस से बारह लहसुन की कलियाँ। इसको मैंने छीला नहीं है, बिल्कुल इसी तरीके से डाल देना है। और इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च और थोड़ा सा मैंने आलमंड का इस्तेमाल किया है। तो ये मैं fish curry बना रही हूँ, तो इसका टेस्ट रेस्टोरेंट जैसा ही लगेगा। तो चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। तो इसे रखते हैं साइड में और देर ना करते हुए कढ़ाई की तरफ बढ़ते हैं। तो ये देखिए हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया था और इसमें डालते हैं कुकिंग ऑयल। आप चाहे तो इसे सरसों के तेल में भी बना सकते हैं, क्योंकि मछली है तो बहुत से लोग सरसों के तेल में ही इसे बनाना पसंद करेंगे। तो आज मैं वेज मछली बना रही हूँ, इसलिए मैं इसे कुकिंग ऑयल में बना रही हूँ। और थोड़ा सा मैंने मैदा इसके ऊपर में डाल दिया है, जिससे इसका कलर और भी ज़्यादा निखर के आए। तो चलिए कुकिंग ऑयल गर्म हो चुकी है, तो इसे अब हम पहले फ्राई करते हैं, जिस तरीके से हम मछली को फ्राई करते हैं।
तो बस गैस का फ्लेम हमें मीडियम फ्लेम पे रखना है, इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना बनाएं वरना ये जल जाएगी और बिल्कुल अच्छी नहीं दिखेगी। तो ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लगा है। तो चलिए इसे एक बार हम पलट लेते हैं। तो ये देखिए आप इसका कलर देख सकते हैं कि बिल्कुल एकदम ओरिजिनल मछली जैसी ही आई है। तो इसे खाकर कोई भी नहीं बोल सकता है कि ये मछली नहीं है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये फ्राई हो चुकी है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं और एक बार मैं आपको सामने से इसका कलर दिखा देती हूँ। तो वाह, लग रही है ना बहुत टेस्टी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा कि इसकी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। तो सभी को अच्छे से बस निकाल लेना है हमें। तो आप लोगों को मैं thank you बोलना चाहती हूँ क्योंकि आप लोग मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं और मैं चाहती हूँ इसी तरीके से आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहे और मैं इसी तरीके की वीडियो आप लोगों के लिए लेके आती रहूँ। तो चलिए सभी मछलियों को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। सॉरी गाइस, वेज मछली को मैंने सभी को फ्राई कर लिया है अच्छे से। तो इसमें मैंने डाला है आधा छोटा चम्मच के करीब सरसों के दाने। तो ये मैंने काले वाले सरसों का इस्तेमाल किया, आप चाहे तो पीले वाले सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें डाला है मसाला का पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा था। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार भून लेंगे। तो इसका फ्लेम बिल्कुल हमें मीडियम ही रखना है। तो इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा पानी, तो हमारे जार में मसाला रह गया था थोड़ा सा, तो उसमें मैंने पानी डालकर ऐड कर दिया है। तो इसे ढक देंगे और इसे अच्छे से कुक होने देंगे। तो देखिए धीरे धीरे इसमें उबाल आने लगी है। तो चलिए ढक्कन हटाकर एक बार देख लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मसाला भुनना शुरू हो गया है। तो इसमें अब हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। पर ध्यान रखिए हमने मछली बनाते समय भी नमक का इस्तेमाल किया था, तो नमक आप अपने हिसाब से डालें। और एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर। आप जितना तीखा खाना पसंद करें उस हिसाब से लाल मिर्च का पाउडर डालें। और एक छोटा चम्मच के करीब मैंने डाला है जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच के करीब मैंने डाला था धनिया पाउडर। और इन सभी को मैंने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब हम ढक कर मसाले को बिल्कुल अच्छे से पकने देंगे। बस फ्लेम हमें इसका लो और मीडियम में ही रखना है, हाई पे बिल्कुल नहीं रखना है वरना मसाला हमारा जलने लगेगा। तो ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आने लगा है। तो अब इसमें अब हम डाल देंगे पानी। तो मसाला बिल्कुल अच्छे से भून चुका है। तो मैंने डाला है एक मीडियम साइज़ के ग्लास से एक ग्लास के करीब पानी और पानी को बिल्कुल मैंने अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम इसमें उबाल आने देंगे और उबाल आने से पहले इसमें थोड़ा सा अब हम डाल देते हैं गरम मसाला। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें या वरना इसे स्किप कर सकते हैं। तो इसे भी मैंने मिला लिया क्योंकि बहुत से लोगों को मछली में गरम मसाला नहीं पसंद आता है।
तो इसलिए आप चाहे तो इसमें डालिए या वरना छोड़ सकते हैं। तो बॉईल आने लगा है तो इसमें मैं सभी मछलियों को इस तरीके से डाल दूँगी। तो देखिए इसका कलर भी बिल्कुल मछली जैसा आ गया है, आप देख सकते हैं। तो इसे ढककर बस हमें एक से दो मिनट के लिए कुक करना है हाई फ्लेम पे। और इसका ढक्कन हटाकर एक बार देख लेंगे तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। तो बस इसके ऊपर अब थोड़ा सा हमें डालना है धनिया पत्ती। तो मैंने गैस को बंद कर दिया है, इससे ज़्यादा इसे कुक बिल्कुल भी नहीं करना है वरना मछली टूटने लगेगी। तो इसलिए मैंने इसका गैस बंद कर दिया है और इसके ऊपर मैंने बिल्कुल अच्छे से धनिया पत्ती को डाल दिया था। और दो छोटा चम्मच के करीब मैंने डाला है घी, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये बनकर बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुकी है। तो एक बार इसे रोटी चावल किसी के साथ खाइए, काफ़ी टेस्टी लगती है। और वीडियो अच्छी लगे तो एक सब्सक्राइब और एक लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूले गाइस। तो मैं इसका कलर आपको सामने से दिखा देती हूँ। तो ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस बाय बाय।